नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की। ये रहा आज का पहला संपादकीय, जिसका शीर्षक है शॉट इन द आर्म। इस संपादकीय को लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विकास एवं अनुप्रयोग के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है कोविड नाइनटीन वैक्सीन। अब हमें यह पता है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तीन कोविड नाइनटीन वैक्सीन की चर्चा चरम पर है। ये तीन कोविड नाइनटीन वैक्सीन कौन-कौन से हैं? तो पहला फाइजर कंपनी की निर्मित B N T one sixty two B two vaccine, दूसरा रूस निर्मित स्पुतनिक और तीसरा मॉडर्ना निर्मित M R N A twelve seventy three vaccine. और ये तीनों के तीनों कोविड नाइनटीन वैक्सीन अपने ट्रायल के तीसरे फेज में है। अब जरा इनकी प्रभावी क्षमता देखिए तो फाइजर कंपनी का यह कहना है कि उसके द्वारा निर्मित कोविड नाइनटीन वैक्सीन की प्रभावी क्षमता नब्बे प्रतिशत है। वहीं रूस की कोविड नाइनटीन वैक्सीन स्पुतनिक की प्रभावी क्षमता बानवे परसेंट है और मॉडर्ना के कोविड नाइनटीन वैक्सीन की प्रभावी क्षमता चौरानवे पॉइंट पाँच परसेंट है। इन तीनों कोविड नाइनटीन वैक्सीन में से फाइजर और मॉडर्ना की कोविड नाइनटीन वैक्सीन यह एमआरएनए तकनीक पर आधारित है। अगर फाइजर के कोविड नाइनटीन वैक्सीन की बात करें तो यह अध्ययन किया गया चौरानवे वॉलंटियर्स पे और उसी अध्ययन के आधार पर नब्बे प्रतिशत प्रभावी क्षमता का विश्लेषण सामने आया है। और मॉडर्ना की कोविड नाइनटीन वैक्सीन का अध्ययन जो किया गया है वह पचानवे वॉलंटियर पर किया गया है और उसी अध्ययन से यह विश्लेषण कि यह चौरानवे पॉइंट पाँच परसेंट प्रभावी है सामने आया है। अब इस पचानवे वॉलंटियर में देखिए अध्ययन किस प्रकार किया गया। पांच वॉलंटियर को वैक्सीन की दो खुराक दी गई, जबकि नब्बे वॉलंटियर को प्लेसबो दिया गया। अब ये प्लेसबो क्या होता है? तो प्लेसबो एक इनएक्टिव ट्रीटमेंट होता है और इसका दूसरा नाम शुगर पिल भी है और इसके कई प्रकार होते हैं, जैसे यह पिल, इंजेक्शन, मेडिकल इंस्ट्रूमेंट इस रूप में भी मौजूद होता है और इसका उपयोग सामान्यतया अध्ययन के रूप में किया जाता है। दोनों मतलब फाइजर और मॉडर्ना, इन दोनों कंपनियों की जो कोविड नाइनटीन वैक्सीन है, अगर इसकी प्रभावी क्षमता पर हम गौर करें तो ये दोनों कोविड नाइनटीन वैक्सीन United States Food and Drug Department के द्वारा किसी भी वैक्सीन के जो निर्धारित प्रभावी मानक हैं 50% से ज्यादा, उस निर्धारित मानक को ये पूरा करते हैं। और ये दोनों वैक्सीन यह संकेत देते हैं कि ये कोविड 19 वायरस से सुरक्षा के मामले में प्रभावी है, परंतु कि ये आगे संक्रमण को रोक पाने में सक्षम होंगे कि नहीं होंगे, इस पर अध्ययन करना अभी बाकी है। अब अगर वैक्सीन के प्रभावी क्षमता की हम बात करें तो वैक्सीन के प्रभावी क्षमता की घोषणा कंपनी के द्वारा स्वयं की गई है। अभी इसका स्वतंत्र विशेषज्ञों के द्वारा अध्ययन करना बाकी है। आगे कि ये दोनों जो वैक्सीन है वह किस तकनीक पर आधारित है? एमआरएनए तकनीक पर आधारित है। जरा गौर कीजिए कि एमआरएनए तकनीक आखिर है क्या। तो एमआरएनए तकनीक से बनाए गए वैक्सीन में मैसेंजर आरएनए मॉलिक्यूल्स का इस्तेमाल होता है, जो शरीर के सेल्स को बताते हैं कि किस तरह का प्रोटीन शरीर को बनाना है। दोनों कोरोना वैक्सीन में, मतलब कि फाइजर और मॉडर्ना, इन दोनों कंपनियों के द्वारा बनाई गई कोरोना वैक्सीन में एमआरएनए को इस तरह कोड किया गया है कि वह सेल्स को कोरोना वायरस के सार्स कोविड टू की तरह प्रोटीन बनाने का आदेश देता है। और इस प्रोटीन को क्या कहते हैं? इस प्रोटीन को कहते हैं स्पाइक प्रोटीन, जो कोरोना वायरस की सतह पर चिपक जाता है। एमआरएनए तकनीक पर आधारित वैक्सीन किसी व्यक्ति को देने के साथ ही शरीर में स्पाइक प्रोटीन बनना शुरू हो जाता है और इसके बाद इम्यून सेल्स कोरोना से लड़ने के लिए एंटीबॉडी बनाते हैं। तो अब इन दोनों कंपनियों के द्वारा बनाई गई वैक्सीन किस पर आधारित है? एमआरएनए तकनीक पर आधारित है। अब इसके दो लाभ हैं। क्या? तो पहला लाभ तो यह है कि इसमें वायरस के किसी भौतिक भाग का प्रयोग नहीं किया जाता है। इससे यह होता है कि जब यह वैक्सीन शरीर में प्रवेश करता है तो फिर किसी प्रकार के विपरीत प्रतिक्रिया की संभावना अत्यंत कम होती है। वहीं इसका जो दूसरा लाभ है वह यह है, इसकी खुराक की संख्या को बढ़ाया जा सकता है। वह क्यों? इसलिए क्योंकि इसमें किसी मैमेलियन सेल की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अब यह मैमेलियन सेल क्या होता है? तो मैमेलियन सेल को पशु ऊतक से अलग करते हैं और इसका उपयोग अनुसंधान यंत्र के रूप में किया जाता है, जिसकी मदद से वायरस वैक्सीन का उत्पादन होता है। परंतु एमआरएनए तकनीक पर आधारित वैक्सीन की अपनी सीमाएं हैं। पहली सीमा तो यह है कि आज तक इस तकनीक पर आधारित किसी वैक्सीन का वाणिज्यिक उपयोग नहीं हुआ है और दूसरा यह कि एमआरएनए तकनीक पर आधारित जिस कोविड वैक्सीन का विकास किया गया है उसके भंडारण के लिए अत्यंत निम्न तापमान की आवश्यकता है, जैसे फाइजर के लिए माइनस सत्तर डिग्री सेल्सियस और मॉडर्ना द्वारा विकसित जो कोरोना वैक्सीन है उसके लिए माइनस बीस डिग्री सेल्सियस। तो इस लिहाज से वैश्विक स्तर पर इस प्रकार का जो भंडारण है वह दुर्लभ है। हालांकि मॉडर्ना का यह कहना है कि उसके द्वारा जो विकसित कोरोना वैक्सीन है वह रेफ्रिजरेटर में 30 दिन तक प्रभावी रह सकता है और कमरे के तापमान पर 12 घंटे तक प्रभावी रह सकता है। अब ये जो भी वैक्सीन बन रहे हैं, अगर उसमें किस देश को पहले मिलेगा तो इसमें प्राथमिकता अमेरिका की रहेगी। परंतु मॉडर्ना के संदर्भ में यहां पर यह अलग बात है कि मॉडर्ना के कोरोना वैक्सीन का जो विकास किया गया है उसमें वैश्विक गठबंधन का भी सहयोग है, जिसमें भारत भी शामिल है। और मॉडर्ना के अनुसार इस वर्ष के अंत तक मॉडर्ना 20 मिलियन खुराक तैयार कर सकता है और अगले वर्ष तक की बात करें तो फिर वह बिलियन में खुराक को तैयार कर सकता है। परंतु अगले वर्ष तक कई और नए वैक्सीन के आने की संभावना है। जैसे भारत में ही देख लें कि भारत में सीरम इंस्टीट्यूट का कोविशील्ड और भारत बायोटेक लिमिटेड का कोवैक्सीन फेज थर्ड ट्रायल में है। अब यहां पर यह महत्वपूर्ण है कि भारत को प्रत्यक्ष रूप से, चाहे वह फाइजर के द्वारा विकसित कोरोना वैक्सीन हो या मॉडर्ना के द्वारा विकसित कोविड वैक्सीन, इसका लाभ नहीं मिलेगा। परंतु वैश्विक स्तर पर जो वैक्सीन के संदर्भ में अनुसंधान दिख रहे हैं, वैक्सीन अनुसंधान की यह जो प्रक्रिया जो प्रारंभ हुई है और जिसमें काफी हद तक सफलता भी मिल रही है, यह चिकित्सकीय अनुसंधान के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण एवं प्रगतिशील कदम है। इस प्रकार हमने इस संपादकीय में कोरोना वैक्सीन से जुड़े विभिन्न पहलुओं पर चर्चा की। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है फ्रेजाइल सीजफायर। इस संपादकीय को भी लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को भी विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है आर्मेनिया अजरबैजान संघर्ष विराम समझौता। अब हमें यह पता है कि नागोर्नो काराबाख क्षेत्र, इसके लिए आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच पिछले छह सप्ताह से युद्ध चल रहा था, परंतु रूस की मध्यस्थता से दोनों देशों के मध्य संघर्ष विराम की घोषणा हुई है और संघर्ष विराम का जो समझौता हुआ है उसके अंतर्गत रूस नागोर्नो काराबाख क्षेत्र में शांति सेना को स्थापित करेगा और वहीं आर्मेनिया को युद्ध नुकसान की भरपाई भी की जाएगी।
अब जरा एक नजर हम डालते हैं इस नागोर्नो काराबाख क्षेत्र से संबंधित विवाद पर। तो देखिए, भौगोलिक रूप में अगर हम देखें तो नागोर्नो काराबाख क्षेत्र यह एक स्थल रुद्ध क्षेत्र है और दक्षिण काकेशस पर्वत श्रृंखला पर यह स्थित है। और यहां पर ये मैप में आप देखिए, ये लाल वाला जो भाग है यह नागोर्नो काराबाख क्षेत्र है और इसका एक अन्य नाम आर्थ शाख भी है। जब प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था तो प्रथम विश्व युद्ध के समय में ही 1918 ईस्वी में ट्रांस काकेशियन फेडरेशन का निर्माण हुआ। इस ट्रांस काकेशियन फेडरेशन में आज का आर्मेनिया, अजरबैजान, जॉर्जिया, कुछ भाग तुर्की एवं रूस का शामिल था। परंतु प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के पश्चात ट्रांस काकेशियन फेडरेशन टूटा और तीन देशों का निर्माण हुआ। ये तीन देश हैं जॉर्जिया, आर्मेनिया और अजरबैजान। हमें यह पता है कि उसी प्रथम विश्व युद्ध के समय में रूस में बोल्शेविक क्रांति हुई। बोल्शेविक क्रांति के पश्चात रूस में कम्युनिस्ट शासन की स्थापना हुई। लेनिन के पश्चात स्टालिन रूस के प्रमुख बने। तो स्टालिन ने क्या किया कि 1920 के दशक में आर्मेनिया और अजरबैजान को यूएसएसआर में शामिल कर लिया। वहीं स्टालिन ने क्या किया कि नागोर्नो काराबाख का जो क्षेत्र है वह अजरबैजान को दे दिया और स्टालिन के इसी फैसले के साथ आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच विवाद प्रारंभ हुआ। वह इसलिए क्योंकि आर्मेनिया एक ईसाई बहुल क्षेत्र है, अजरबैजान एक मुस्लिम बहुल क्षेत्र है और अगर नागोर्नो काराबाख क्षेत्र की बात करें तो यहां पर परंपरागत ईसाई ज्यादा संख्या में रहते हैं। अब यहां पर है कि स्टालिन ने यह कार्य क्यों किया? स्टालिन ने यह कार्य इसलिए किया क्योंकि स्टालिन यह चाहता था कि छोटे देश आपस में संघर्षरत रहें ताकि भविष्य में यूएसएसआर को किसी प्रकार की कोई चुनौती ना मिले। वहीं स्टालिन तुर्की को भी खुश करना चाहता था ताकि तुर्की यूएसएसआर में शामिल हो जाए, क्योंकि तुर्की अजरबैजान के पक्ष में था और अजरबैजान की नजर नागोर्नो काराबाख क्षेत्र पर थी। अब इसका परिणाम क्या हुआ? इसका परिणाम यह हुआ कि आर्मेनिया के द्वारा स्टालिन के इस निर्णय का विरोध किया गया। इस विरोध को देखते हुए 1923 ईस्वी में नागोर्नो काराबाख क्षेत्र को स्वायत्त क्षेत्र घोषित कर दिया गया, परंतु समस्या वहीं की वहीं बनी रही। 1980 के दशक में जब यूएसएसआर की स्थिति कमजोर हो गई और ऐसा लगने लगा कि अब यूएसएसआर लंबे समय तक बना नहीं रह पाएगा, तब 1988 ईस्वी में नागोर्नो काराबाख के विधानसभा ने एक प्रस्ताव पारित किया और इस प्रस्ताव के द्वारा नागोर्नो काराबाख के विधानसभा ने यह घोषणा की कि वह आर्मेनिया में शामिल होगा। अब नागोर्नो काराबाख के विधानसभा के द्वारा इस पारित प्रस्ताव पर अजरबैजान ने अपनी प्रतिक्रिया दिखाई।
और इस प्रतिक्रिया की पराकाष्ठा दिखी कब? तब जब उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में यूएसएसआर का विघटन हुआ। यूएसएसआर के विघटन के पश्चात नागोर्नो काराबाख ने जब स्वयं को स्वतंत्र घोषित किया, तब उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच युद्ध प्रारंभ हुआ। उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में रूस ने हस्तक्षेप किया और दोनों देशों के बीच शांति समझौता स्थापित हुआ। परंतु उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में जब शांति समझौता हुआ, उस समय तक नागोर्नो काराबाख पर आर्मेनिया का प्रभाव स्थापित हो चुका था। हालांकि आधिकारिक रूप से यह क्षेत्र अजरबैजान का ही हिस्सा था। मतलब वैश्विक समुदाय नागोर्नो काराबाख क्षेत्र पर अजरबैजान के अधिकार को ही मान्यता देता था। अब हम बात करते हैं हालिया शांति समझौता या संधि विराम समझौते की। हालिया संधि विराम समझौते के बाद की स्थिति पर अगर हम गौर करें तो अजरबैजान की स्थिति ज्यादा मजबूत दिख रही है। वह ऐसे कि अजरबैजान ने नागोर्नो काराबाख के आसपास के क्षेत्र पे न केवल कब्जा किया है, बल्कि रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण शूशा शहर पर भी उसने अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया है। अब शूशा शहर रणनीतिक रूप से क्यों महत्वपूर्ण है? वह इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि शूशा शहर नागोर्नो काराबाख की राजधानी स्टेपनाकर्ट से मात्र 16 किलोमीटर दूर है। तो देखिए क्या स्थिति हम देख रहे हैं कि उन्नीस सौ चौरानवे में जब संधि विराम की घोषणा की गई थी, तब आर्मेनिया की स्थिति ज्यादा मजबूत थी, जबकि 2020 में जो संधि विराम की घोषणा की गई है उसमें अजरबैजान की स्थिति ज्यादा मजबूत है। और आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में जो वर्तमान टकराव हो रहे हैं उसमें तुर्की और रूस शामिल है। तुर्की तो प्रत्यक्ष रूप से अजरबैजान की सैन्य सहायता भी कर रहा है, जबकि रूस, जिसने आर्मेनिया के साथ काफी पहले सुरक्षा समझौता किया हुआ है, आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच जो युद्ध चल रहा था उसमें काफी तटस्थ रहा। परंतु अब जो सीज फायर हुआ है, तो सीज फायर के बाद इस क्षेत्र में रूस के दबदबे में वृद्धि हुई है। परंतु यह बात नहीं भूलनी चाहिए कि तुर्की ने मास्को की इच्छा के विरुद्ध अजरबैजान की मदद की और अजरबैजान की मदद जो तुर्की के द्वारा की गई उससे अजरबैजान की स्थिति काफी मजबूत हुई है और इससे तुर्की की महत्वाकांक्षा में भी वृद्धि हुई है। अब कि क्षेत्र में शांति निरंतर रूप में जारी रहे, इसके लिए यह आवश्यक है कि आर्मेनिया और अजरबैजान नागोर्नो काराबाख का स्थायी समाधान ढूंढें, उसे प्रस्तुत करें, क्योंकि उन्नीस सौ ईस्वी में जो सीज फायर के रूप में समाधान को प्रस्तुत किया गया था, तब इस क्षेत्र में रूस एकमात्र शक्तिशाली देश के रूप में मौजूद था। परंतु अब दक्षिण काकेशस क्षेत्र में रूस और तुर्की के मध्य खुले संघर्ष की संभावना को नहीं टाला जा सकता, और अगर यह होता है तो फिर यह संकट काफी खतरनाक साबित होगा। इस प्रकार हमने अजरबैजान एवं आर्मेनिया के मध्य हुए संधि विराम पर चर्चा की। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे और अंतिम संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है नो शुगर कोटिंग। इसे लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय भारतीय अर्थव्यवस्था तथा योजना, संसाधनों को जुटाने, प्रगति, विकास तथा रोजगार से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इस संपादकीय का आधार है सरकार द्वारा अपने बकाये का भुगतान। संपादकीय में यह बात कही गई है कि सरकार के द्वारा जब किसी कार्यक्रम को प्रारंभ किया जाता है तो उस कार्यक्रम की सफलता इस बात में निहित होती है कि उस कार्यक्रम को सही ढंग से लागू किया गया या नहीं किया गया। और ठीक यही बात प्रोडक्शन लिंक्ड इनिशिएटिव के साथ भी है। प्रोडक्शन लिंक्ड इनिशिएटिव्स, जिसका उद्देश्य विनिर्माण क्षेत्र में निवेश को आकर्षित करना है, और इस प्रोडक्शन लिंक्ड इनिशिएटिव को उस समय प्रारंभ किया गया है जबकि वैश्विक स्तर पर जो विभिन्न निवेशक हैं वह चीन से अलग एक क्षेत्र की तलाश कर रहे हैं। और इसमें एक प्रावधान यह है क्या कि 6% तक सरकार विनिर्माण से जुड़ी कंपनियों को लागत प्रोत्साहन देगी। अब यहां पर सरकार का यह जो वादा है कि वह विनिर्माण कंपनियों को लागत प्रोत्साहन का 6% तक भुगतान करेगी, इसी पर यह संपादकीय आधारित है। संपादकीय में यह बात कही जा रही है कि सरकार के द्वारा जिस लागत प्रोत्साहन की घोषणा की गई है या इससे पहले जो सहायता घोषणा की गई है उसके प्रति निवेशकों का भरोसा कम हो रहा है। उसका क्या कारण है? उसका कारण यह है, 2019-20 में चीनी निर्यात के लिए चीनी मिलों को 10,448 रुपए प्रति टन सहायता की घोषणा सरकार के द्वारा की गई, परंतु अक्टूबर से सितंबर तक 5.65 मिलियन टन का जो निर्यात किया गया, जिससे संबंधित सहायता राशि थी 5900 करोड़ रुपए, परंतु चीनी मिलों को मिली कितनी? 900 करोड़ रुपए। और यह उदाहरण नीति संबंधी विश्वसनीयता पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है।
और फिर निवेशकों के मन में पीएलआई के संबंध में भी चिंता को बढ़ाता है कि अगर प्रोत्साहन पैकेज या लागत प्रोत्साहन नहीं मिला तब क्या होगा। और चिंता तो तब और बढ़ जाती है जब केंद्र राज्यों के जीएसटी क्षतिपूर्ति में अपने आप को पूरी तरह से सक्षम नहीं दिखाता है। अब देखिए कि चाहे वह केंद्र हो या राज्य सरकार हो, दोनों सरकारें पूर्ण भुगतान नहीं करती हैं। और इसका उदाहरण क्या है? इसका उदाहरण है कि 2020-21 की शुरुआत में ही खाद्य और उर्वरक सब्सिडी पर जो बकाया एरियर था वह कितना था? 3 लाख करोड़ रुपए। वहीं अगर राज्य की बात करें तो ऊर्जा उत्पादकों पर राज्यों का बकाया कितना है? 1,25,000 करोड़ रुपए। अब देखिए कि कोविड 19 महामारी को लेकर जो लॉकडाउन लगाया गया था, अब उस लॉकडाउन के नियमों में ढील दी जा रही है। तो लॉकडाउन के नियमों में ढील दिए जाने के कारण सरकार की वित्तीय स्थिति में सुधार हो रहा है। तो अब सरकार को अपना ध्यान बकाया भुगतान पर लगाना चाहिए और फिर उसके बाद नए कार्यक्रमों पर कितना व्यय किया जाएगा उस पर। हां, पिछले सप्ताह केंद्र सरकार के द्वारा उर्वरक कंपनियों के जो बकायों की घोषणा की गई है, यह एक स्वागत योग्य कदम है। वर्तमान में अर्थव्यवस्था की बेहतरी के लिए सरकार विभिन्न क्षेत्रों के लिए राहत पैकेज की घोषणा कर रही है, परंतु इसके साथ ही यह भी आवश्यक है कि सरकार बकाया राशि का पूर्ण एवं सही समय पर भुगतान करे। इससे बाजार में न केवल आवश्यक तरलता में वृद्धि होगी, बल्कि निवेशकों का जो विश्वास है वह भी बढ़ेगा। देखते हैं आज का प्रश्न। प्रश्न है कि वैक्सीन निर्माण की एमआरएनए तकनीक क्या है? इस तकनीक पर आधारित कोविड वैक्सीन की विशेषताओं सहित उसकी सीमाओं पर प्रकाश डालें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.